Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ साउथ की एक और फेमस डिश Rasam की recipe शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत हेल्दी है और इसे आप एज अ सूप भी ले सकते हैं। तो चलिए Rasam बनाना शुरू करते हैं। Rasam बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में मैंने 3 कप पानी डाला है जो बॉईल हो रहा है। तो इसी पानी में हमें डालना है सबसे पहले एक कटा टमाटर। ये एक मीडियम साइज का टमाटर है जिसे मैंने बहुत छोटे टुकड़ों में काटा है। हाफ अनियन छोटे टुकड़ों में कटे हुए, एक ग्रीन चिली और धनिया के डंठल है ये, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है Rasam में। इमली का पानी, इमली को गर्म पानी में थोड़ी देर सोख होने के लिए रख दीजिए, फिर उसे मैश करके और उसका पानी स्ट्रेन कर लीजिए, वो हमें डालना है। नमक स्वाद अनुसार, धनिया पाउडर हाफ टी स्पून, जीरा पाउडर हाफ टी स्पून। अब इसे अच्छे से मिला लेना है। 1/4 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, करी पत्ता। अभी इसे ढककर हमें 5 से 10 मिनट तक उबालना है। अब हमें एक स्पेशल मसाला तैयार करना है। इसके लिए ओखल में हमें लेना है थोड़ा सा जीरा, ये हाफ टी स्पून जीरा है, ब्लैक पेपर हाफ टी स्पून, और ये गार्लिक है 7 से 8 गार्लिक। इन सबको हमें कूटना है। इस तरह से हमें कूट लेना है। करीब करीब 15 मिनट हो गए हैं उबलते हुए। तो अभी हमें इसमें ऐड करना है ये पके हुए दाल, कुक्ड दाल जो होता है, थोड़ा हमें ऐड करना है। इससे Rasam को बॉडी मिलती है। 3 से 4 चम्मच ही हमें डालना है इसमें। फिर इसे ढककर पकाना है थोड़ी देर के लिए। पके हुए दाल डालने से Rasam थोड़ा गाढ़ा होता है। एक बार नमक टेस्ट कर लेना है, अगर कम है तो यहाँ मैं काला नमक डाल रही हूँ, इससे और भी अच्छा स्वाद आता है Rasam का।
तो अभी ये ऑलमोस्ट रेडी है, तो हम छौंकने की तैयारी कर लेते हैं। Rasam को छौंकने के लिए मैंने यहाँ पे 2 बड़े चम्मच तेल डाला है, रिफाइंड ऑयल है ये। इसमें डालेंगे सबसे पहले मस्टर्ड, काले सरसों, सूखी लाल मिर्च, करी पत्ता, हींग, थोड़ा सा हल्दी। इन्हें छौंक देना है। अभी हमें डालना है वो तैयार मसाला जो हमने तैयार किया था, गार्लिक, ब्लैक पेपर और जीरा से। थोड़ा सा हरा धनिया इसे डाल के ज़्यादा हमें उबालना नहीं है, बस एक स्टर देना है और गैस हमें बंद कर देना है। Rasam बनके तैयार है। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। Rasam बनकर तैयार है। ये बहुत जल्दी बन जाता है। इसको जनरली राइस के साथ लेते हैं। साउथ में Rasam और चावल बहुत ही फेमस है और लोग बहुत चाव से खाते हैं। इसको बनाने के बहुत सारे तरीके हैं। मैंने इसे बहुत सिंपल तरीके से बनाया है जिससे कि ये जल्दी बनकर रेडी हो। इसे आप एक बार जरूर बनाएं और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको कैसी लगी। चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी सब्सक्राइब करें। तो मिलती हूँ एक और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए keep cooking and keep watching.